जब आप प्रेम देते हैं तो आप स्वतंत्रता का अनुभव करते हैं। जब आप प्रेम मानते हैं तो आप गुलामी का अनुभव करते हैं। आप गुलाम बन जाएंगे। वो मुझे देखकर मुस्कुराए क्यों नहीं, ऐसा क्यों नहीं हुआ। ये तब होता है जब आप प्रेम की मांग करते हैं। लेकिन जो प्रेम देना चाहता है वह हमेशा आनंद में ही रहता है। उसका केवल एक ही काम है, देते रहना है। सामने वाला उसका जैसे को तैसा करता है या नहीं, वो भी देखना नहीं है, कोई अपेक्षा नहीं है। वह हमेशा मौज में ही रहेगा। और जो व्यक्ति हमेशा प्रेम की मांग करता है वह मुझसे बात नहीं करता है, वह मुझे देखकर मुस्कुराता नहीं है, वह मुझसे बात नहीं करता है, और इसी तरह वो बेचारा धीरे धीरे गुलाम बन जाएगा। वह बंधन का अनुभव करने वाला है, वह गुलामी का अनुभव करने वाला है। प्रेम की मांग मत करो, सिर्फ प्रेम देना सीखो, प्रेम दो। ऐसा करने से आपका प्रेम इतना पवित्र हो जाएगा। उत्कृष्ट प्रेम क्या है और निकृष्ट प्रेम क्या है? आपकी जो गलत मान्यता है ना कि सत्पुरुष से प्रेम करना उत्कृष्ट प्रेम है और पौधलिक वस्तुओं से या सांसारिक लोगों से प्रेम करना निकृष्ट प्रेम है, यह मान्यता पूरी तरह से गलत है। जो प्रेम अपेक्षाएं नहीं रखता है वो उत्कृष्ट प्रेम है। जाइए कीजिए अपनी पत्नी से प्रेम, तो यह भी उत्कृष्ट प्रेम है यदि ये अपेक्षा के बिना है। और अगर सत्पुरुष से भी आपका प्रेम अपेक्षाओं के साथ है, फिर ये निकृष्ट प्रेम है। इसलिए अपने प्रेम को उत्कृष्ट करने की कोशिश करें। इसके लिए आपको किसी एक व्यक्ति की जरूरत नहीं है, किसी के साथ अहंकार या अपेक्षा के बिना का है, कोई शर्त नहीं है। आप प्रेम करो और आप देखोगे कि आप कितनी शुद्धि का अनुभव करोगे। आपको लगेगा मैंने कृपालु देव के प्रति तो किया नहीं है, तो इतनी शुद्धि क्यों हो रही है? क्योंकि आपका प्रेम निष्काम हो रहा है। इन सब के लिए प्रशिक्षण आज्ञा में ही दे दिया गया है, निष्कामता और निशंकता। मैं यही समझता हूँ। ये सब जो होने वाला है इसकी तैयारी गुरु ने पहले दिन से ही शुरू कर दी थी। इससे पहले कि हम इसे समझ पाते तैयारी शुरू हो गई थी। निष्काम बनाना और निशंकित बनाना, अगर मैं इस तरह रहता हूँ तो अवश्य मेरा कल्याण निश्चित है।